नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas, चैनल है sanskrit sahitya evam sanskriti। ये सप्ताह रहेगा तर्क संग्रह का। अन्नम भट्ट की रचना है, दार्शनिक ग्रंथ है। सीधा काम सूत्र से स्विच होकर के और दर्शन में जाना आपके लिए भी कठिन होगा, होता तो मेरे लिए भी कठिन है, लेकिन अब जब शुरू किया है तो पूरा तो दोनों को ही करना है। मुझे यह भी पता है कि देखने वाले हैं वो भी कम होते चले जा रहे हैं, वो संख्याएँ भी घट रही हैं, लेकिन एक निर्णय लिया है तो उसको पूरा करेंगे। लाइब्रेरी तो तभी बन सकती है। चलिए, तर्क संग्रह में अभी तक हम सात पदार्थों का जो विवेचन है उसका उद्देश्य कर चुके हैं, और उसके बाद जो प्रथम पदार्थ द्रव्य है उन नव द्रव्यों की चर्चा कर चुके हैं, उसको समझ चुके हैं। आज जो दूसरा पदार्थ आता है, द्रव्य के बाद गुण, उस गुण की चर्चा करेंगे। 24 गुण हैं, इससे आप परिचित हैं क्योंकि हम उद्देश्य में इसकी चर्चा कर चुके हैं। फिर भी एक बार उन 24 गुणों को जानते हैं। रूप, रस, गंध, स्पर्श, संख्या, परिमाण, पृथक्त्व, संयोग, विभाग, परत्व, अपरत्व, गुरुत्व, द्रवत्व, स्नेह, शब्द, बुद्धि, सुख, दुख, इच्छा, द्वेष, प्रयत्न, धर्म, अधर्म, संस्कार। चतुर्विंशति गुणा, ये 24 गुण हुआ करते हैं। अब सबसे पहले स्वाभाविक है कि रूप गुण की चर्चा होगी, तो रूप के बारे में उसका लक्षण करते हुए कहते हैं चक्षुर्मात्र ग्राह्यो गुणो रूपम। भाई उस गुण को रूप कहा जाता है जो गुण सिर्फ चक्षु इंद्रिय के द्वारा ग्रहण किया जाता है। यानी अगर आप स्पर्श इंद्रिय से किसी चीज को जान सकते हैं तो वो रूप नहीं है। अगर आप रसनेन्द्रिय से किसी को जान सकते हैं तो वो रूप नहीं है। आप अन्य किसी इंद्रिय के द्वारा जिसका साक्षात्कार कर सकते हैं, जिसको जान सकते हैं, जिसका ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, जिसको समझ सकते हैं, उसको रूप नहीं कहा जाएगा। रूप किसको कहा जाएगा? आँखों से ही जिसका निर्णय आए उसको रूप कहा जाएगा। फिर से अच्छी तरीके से समझ लीजिए कि रूप को ग्रहण करने का दूसरा कोई माध्यम नहीं है। आप कहें कि हम कान से सुन लेंगे कि वो लाल कलर की साड़ी ले आना हमारे लिए। अब वो लाल कलर की साड़ी कौन सी लाल कलर की?
अगर आपने कभी दो या तीन साड़ियाँ देखी थी और उनमें से एक कौन सी लाल तो आँखों ने उसको देखा है, इसलिए आप कानों से सुन के उसका निर्णय कर सकते हैं। और नहीं तो कभी कोशिश करके देख लीजिएगा कि पत्नी घर पे दिखा दे कि इस साड़ी के लिए लाल ब्लाउज लेके आना है, वो साड़ी घर पे हो और फिर पत्नी कह दे कि वो लाल ऐसा है, वो लाल ऐसा है, आप देख के भी गए थे घर पे, फिर भी आप मैचिंग सेंटर पे जाके उसका मैचिंग नहीं करवा सकते। दोनों सामने आँखों के सामने प्रत्यक्ष होंगे, तभी वो रंग जो है डिसाइड हो पाएगा कि परफेक्ट लाल कौन सा है और कैसा है। कानों से सुन के निर्णय नहीं हो सकता है। रंग को आप हाथों से स्पर्श करके भी कि ये लाल है, ये पीला है, ये नीला है, आँख बंद करके नहीं जान सकते हैं। जीभ से चाट के भी रंग को नहीं बताया जा सकता है कि रंग का कलर कैसा है। ये तो रंग की बात हुई। रंग के अतिरिक्त भी अगर कोई ऐसा गुण है जिसको आँखों के द्वारा ही ज्ञान प्राप्त हो सकता है, जिसका आँखों के द्वारा ही जिसको जाना जा सकता है, उसको रूप कहा जाएगा। अब चूँकि यहाँ मुख्य बात रंग से ही लग जाती है, इसलिए तच्च उसके सात प्रकार हैं सप्तविधम। शुक्ल, नील, पीत, रक्त, हरित, कपिश, चित्र। इसके सात प्रकार हैं। शुक्ल, अब इतनी संस्कृत तो आपको आती है, तो मैं इसकी अगर हिंदी करने जाऊँ तो ये तो बड़ा ही अन्याय हो जाएगा। है? नील, पीत, रक्त, हरित, कपिश और चित्र। अब ये रूप कहाँ कहाँ मिलेगा आपको, इसकी चर्चा करते हुए कहते हैं पृथ्वी जल तेजो वृत्ति ही। ये रूप पृथ्वी में भी रहता है, ये रूप जल में भी रहता है, और ये रूप जो है वो तेज में भी विद्यमान रहता है। अगर आपने कभी हमारे उपनिषद के वीडियो देखे हो ना, तो वहाँ जब दर्शन की चर्चा हुई है, जब सृष्टि की उत्पत्ति की चर्चा हुई है, तो वहाँ पे ये बात आती है, जो एक है आकाश, उसमें सिर्फ़ शब्द ही विद्यमान रहता है, लेकिन वायु में दो विद्यमान रहेंगे। इस प्रकार से जब पृथ्वी का नंबर आएगा तो उसमें सभी विद्यमान रहेंगे। यहाँ पे जो चर्चा हो रही है वो रूप की हो रही है, और आपसे कहा था कि रूप जो है वो आँखों का विषय है, आँखों को तेज के साथ लेना देना है। जब हमने नौ द्रव्यों की चर्चा की है तो उष्ण स्पर्शवत तेजः, और वहाँ इंद्रिय आपकी चक्षु होती है और रूप ही उसका गुण है, ये चर्चा हम कर चुके हैं, उसको याद करेंगे तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी। यानी जब हम रूप की चर्चा करते हैं तो रूप अपने बाद के, यानी तेज में तो रहेगा, वो जल में भी रहेगा और वो पृथ्वी में भी रहेगा। ये उपनिषदों में भी उल्लेख है और यहाँ भी आप इसको समझिए।
तत्र पृथिव्याम सप्तविधम, जो रूप के सात प्रकार आपसे कहे हैं, शुक्ल, नील, पीत, रक्त, हरित, कपिस और चित्र, ये सातों प्रकार जो है वो पृथ्वी में पाए जाएँगे। लेकिन जो अभास्वर शुक्ल है वो जल में पाया जाएगा और जो भास्वर शुक्ल है वो तेज में पाया जाएगा। यानी जल के अंदर आपके शुक्ल, नील, पीत सब नहीं पाए जाएँगे, खाली शुक्ल पाया जाएगा और वो भी अभास्वर जो नहीं चमकता है, ऐसा शुक्ल। यानी जल का रंग कैसा होता है? पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला दो लगे उस जैसा। इसीलिए तो उसको क्लियर बोला जाता है। यानी पानी का जो कलर होता है वो तो कैसा होता है? क्लियर होता है, उसमें कोई चमक नहीं है, इसलिए उसको कहा है अभास्वर शुक्लम जले। लेकिन जो तेज में विद्यमान होता है ना, वो शुक्लत्व तो कैसा है? चमकने वाला है। यानी तेज अगर हल्का है तो वो आपको प्रातःकालीन सूर्य की तरह ऑरेंज जैसा दिखाई देगा, लेकिन अगर वही तेज थोड़ा और बढ़ेगा तो फिर वो पीला होगा ऑरेंज से, और वो तेज जब पराकाष्ठा पे पहुंचेगा ना तो वो बिल्कुल सफेद हो जाता है। इसीलिए आप देख लीजिए, आपकी गाड़ी वगैरह की जो लाइट होती है ना, तो अगर वो डिम लाइट है तो वो आपको हल्की ऑरेंज दिखाई देगी, फिर वो सनलाइट जैसी दिखाई देगी, पीली होगी तो। लेकिन कुछ गाड़ियों में व्हाइट कलर की लाइट लगती है और वो एकदम से ज्यादा प्रकाश फेंकती है, क्योंकि ये है भास्वरम शुक्लम तेजसी, तेज में विद्यमान चमकने वाला सफेद वर्ण वो होता है। तो ये रूप की परिभाषा हुई कि रूप जो है वो सिर्फ आँखों से उसका ग्रहण किया जा सकता है और उसके सात प्रकार होते हैं, शुक्ल, नील, पीत, रक्त, हरित, कपिस और चित्र। इसमें से पृथ्वी में ये उसके सातों रूप पाए जाते हैं, लेकिन ये जब जल में देखते हैं तो रूप जो है अभास्वर शुक्ल जल में पाया जाता है और भास्वर यानी चमकता हुआ शुक्ल वर्ण जो है वो तेज में पाया जाता है। चलिए रूप के बाद रस की बात करते हैं। रसना ग्राह्यो गुणो रसः, रसना के द्वारा जिसका ग्रहण किया जाता है उस गुण को रस कहा जाता है। तच्च मधुर अम्ल लवण कटु कषाय तिक्त भेदात। अब जो छह प्रकार के रस होते हैं, मधुर यानी मीठा, अम्ल यानी खट्टा, लवण यानी नमकीन, कटु यानी कड़वा, कसाय यानी तूरा बोलते हैं जिसको, और तिक्त यानी तीखा यानी मिर्ची, ये छह इसके प्रकार हैं।
अगर आपको मीठा तो समझ में आ गया होगा, खट्टा भी समझ में आ गया, नमकीन भी समझ में आ गया, कटु भी, तूरा, कषाय जिसको बोलते हैं, अगर वो समझ में नहीं आया है तो जिसको खाने के बाद आपको पानी मीठा लगे वो कषाय होता है। जैसे आंवला है या खराब हो गया दही होता है जो किसी पीतल के पात्र में रखा रहे तो वो भी कषाय हो जाता है, तो वो कषाय होता है। और तीखा भी आप जानते हैं। तो ये छह प्रकार के रस होते हैं। पृथ्वी जल वृत्ति, अब रस जो है वो खाली पृथ्वी और जल में पाया जाएगा। रूप जो था पृथ्वी में भी था, जल में भी था, तेज में भी था, लेकिन यहाँ पे जब रस की बात हो रही है तो मात्र पृथ्वी में पाया जाएगा और जल में पाया जाएगा। अब जो छह प्रकार का है षड्विध रस जो है वो तो पृथ्वी में पाया जाएगा, पृथिव्याम षड्विधा, जले मधुर एव, लेकिन जल में जो है वो खाली मधुर रस ही पाया जाएगा। अब आप कहेंगे कि जल तो नमकीन भी होता है, जल तो कड़वा भी पानी होता है, पानी तो भाई कहते हैं कि हर थोड़ी दूर पे जाके पानी का अपना टेस्ट बदल जाता है, वो भारी भी होता है, वो हल्का भी होता है, बहुत सारी बातें उसके बारे में कही जाती हैं। तो आप एक चीज को समझिए कि जल का जो वास्तविक गुण है वो आपसे कहा कि शीतलता है। ऐसे ही रस की अगर बात करेंगे तो जल जो मधुर है वही उपयोगी होता है, उसी को लोग यूज करते हैं। तो जो जल का वास्तविक गुण है वो मधुरता है, इसलिए यहाँ ऐसा कहा गया है कि मधुर गुणों जला, यानी जल जो है उसमें मधुर गुण पाया जाता है। और पृथ्वी में तो ये सभी गुण पाए जाते हैं, यानी जो भी खट्टा पैदा होगा तो भी पृथ्वी में से पैदा होगा, मीठा पैदा होगा तो भी पृथ्वी में से पैदा होगा, तीखा पैदा होगा तो भी पृथ्वी में से पैदा होगा। तो पृथ्वी में सभी प्रकार के गुण पाए जाते हैं। लेकिन इतना याद रहे कि कोई भी टेस्ट है उसको ना तो आप स्पर्श करके जान सकते हैं, ना आंख से देख के जान सकते हैं। हम जाते हैं आम खरीदने के लिए, एकदम पीला मस्त आम दिखाई देगा आपको, आपको लगेगा कि ये तो एकदम मीठा होगा, लेकिन फिर भी आप कहते पहले चख के बताओ भाई, उसको टेस्ट करेंगे तभी पता चलेगा कि आम मीठा है या खट्टा है। तो ये जो स्थिति है ना कि टेस्ट सिर्फ आपको जीभ से ही मालूम पड़ता है। कितना नमक है, सब्जी में नमक कम है ज्यादा है, ये आप कैसे जानते हैं, देख के कोई नहीं बता सकता है। तो जो भी रस हैं, छह छह प्रकार के जो रस हैं, चाय में चीनी पड़ी है या नहीं पड़ी है, देख के नहीं बताया जा सकता है, उसको टेस्ट करके ही बताया जाएगा। तो ये छह प्रकार के रस जो हैं पृथ्वी में ये सभी पाए जाते हैं, लेकिन इनको आप जान सकते हैं सिर्फ जिह्वा के द्वारा। रसना अग्रवर्ती।
रसना के भी आगे के हिस्से में, यानी अगर जीभ का अग्रभाग ना हो और पिछले भाग में किसी चीज को आप अगर स्पर्श करवाते हैं जो गले के पास पहुंच जाए तो उसका टेस्ट आपको नहीं मालूम पड़ेगा। अगर जीभ किसी की कट गई है, आगे का हिस्सा कई बार जल जाता है, कई बार कुछ समस्याएं हो जाती, गर्म चाय पी ली, कुछ गर्म खा लिया, तो ऐसे समय पे भी आपको वास्तविक टेस्ट नहीं मालूम पड़ता है, क्योंकि टेस्ट जो है वो जिह्वा के अग्रभाग में रहता है। तो ये परिभाषा हुई रस की। चलिए अब घ्राण ग्राह्यो गुणों गंधा, इसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। मैं हूं डॉक्टर hariniwas। आनंद लीजिए, तर्क संग्रह है, थोड़ा कठिनाई से समझ में आएगा, लेकिन सभी गुणों को जानने के लिए इस सप्ताह के सारे वीडियो आपको सुनने पड़ेंगे। धन्यवाद।